के साथ राजधानी दिल्ली में सुबह से लगातार बारिश हो रही है। वहां पर संतानवे मिलीमीटर की बारिश अभी तक दर्ज की गई है। बता दें कि भारी बारिश से जहां सड़कों पर ट्रैफिक जाम होने की स्थिति आ गई है, वहीं Delhi Airport अब सी पोर्ट में तब्दील हो गया है। जी हां, Delhi Airport में भी काफी पानी जमा हो गया है, जिसके वजह से Delhi Airport के रनवे पर समंदर जैसी स्थिति पैदा हो गई है। ऐसी स्थिति बन गई है Delhi Airport पर पानी भर जाने के कारण कि ये यकीन करना मुश्किल हो रहा है कि क्या ये वही Delhi Airport है। पूरी तरफ पानी भर चुका है, अंदर में भी पानी भर गया और बाहर रनवे पे भी चारों तरफ पानी भर चुका है। हर तरफ दिल्ली में पानी से भरा ही नजारा देखने को मिल रहा है। बता दें कि राजधानी में शनिवार को हुई बारिश ने का जो असर दिखा है वो सड़क से लेकर एयरपोर्ट पर देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग ने बताया है कि पिछले 24 घंटों में शहर में संतानवे मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। राजधानी दिल्ली में सुबह से लगातार भारी बारिश हो रही है। बारिश के कारण जहां सड़कों पर पानी भरने से ट्रैफिक पर असर पड़ा है, वहीं Delhi Airport पर तो रनवे के पास भी समंदर जैसी स्थिति हो गई है। मौसम विभाग के एक अधिकारी ने बताया कि पिछले 24 घंटों में शहर में संतानवे मिलीमीटर बारिश हुई। मौसम वैज्ञानिकों ने दिन में आंशिक रूप से बादल छाए रहने के साथ ही मध्यम बारिश और गरज के साथ छींटे पड़ने का अनुमान जताया है। भारी बारिश के पास igi airport के टर्मिनल 3 के भीतर पानी भर गया है। पानी भरने से लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। एयरपोर्ट में टैक्सी से आने वाले यात्रियों को अंदर तक आने में जल भराव के कारण परेशानी झेलनी पड़ी। कई लोग भारी बारिश के कारण एयरपोर्ट पर ही इंतजार करते दिखे। भारी बारिश के कारण रनवे के पास पानी भर गया है। दिल्ली में भारी बारिश के कारण 4 डोमेस्टिक फ्लाइट और एक अंतर्राष्ट्रीय फ्लाइट को दिल्ली से जयपुर और अहमदाबाद के लिए डाइवर्ट कर दिया गया। एयरपोर्ट अथॉरिटीज का कहना है कि अचानक हुई भारी बारिश के कारण कुछ देर के लिए एयरपोर्ट कॉरिडोर में जल भराव हो गया। हमें हुई असुविधा के लिए उन्होंने खेद जताया है। टीम ने तुरंत इस पर ध्यान दिया और समस्या को दूर कर दिया गया है। मौसम विभाग के एक अधिकारी ने बताया कि पिछले 24 घंटों में शहर में काफी ज्यादा मात्रा में भारी बारिश दर्ज की गई। अभी तक दिल्ली में इस महीने 248.9 मिलीमीटर बारिश हो चुकी है, जो सितंबर के लिए 129.8 मिलीमीटर की औसत बारिश से कहीं अधिक है। दिल्ली में मानसून को 19 साल में सबसे देर से 13 जुलाई को दस्तक देने के बावजूद राजधानी में उस महीने 16 दिन बारिश दर्ज की गई थी, जो पिछले 4 वर्षों में सबसे अधिक रहा। दिल्ली में बारिश के दिनों में 507.1 मिलीमीटर बारिश हुई, जो औसत से तकरीबन इकतालीस प्रतिशत अधिक है। जुलाई 2003 के बाद से इस महीने में हुई सबसे अधिक बारिश है। बता दें कि दिल्ली में चारों तरफ पानी भर गया है। अचानक से हुई बारिश से सभी लोग परेशान नजर आए। खासकर Delhi Airport के टर्मिनल नंबर थ्री के भीतर भी पानी घुस गया है, जिस वजह से यात्रियों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा। कुछ यात्रियों को एयरपोर्ट पर ही इंतजार करना पड़ा। साथ ही साथ Delhi Airport के रनवे पर भी समंदर जैसी स्थिति।